To my YouTube channel Amitasandeep पर आप लोगों को फिर से स्वागत करती हूँ और आज मिलते हैं और एक नई वीडियो पर। तो आज मैं आप लोगों के लिए और एक नया वीडियो लेकर आए हूँ। सो आज मैं एक रेसिपी दिखाने वाली हूँ, वो है पे, पेचकी पत्ता। पेचकी पत्ता उसका आज मैं मतलब पत्ता को सिर्फ भूंजूंगी, ठीक है। ये है देखिए पेचकी पत्ता, इसका आज मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो वीडियो पर लगातार बने रहिए और देखते रहिए कि इसका इसे साग के रूप में कैसे भूना जाता है, ठीक है। और ये खाने में बेहद ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। पेचकी जो है इसका कोई भी भाग इसका फेंकाता नहीं है, प्रत्येक भाग इसका यूज़ मतलब यूज़ करने वाला है। तो इसका पत्ता को भी खाया जाता है और पेचकी का जैसे ये वाला जो है जिसको कहा जाता है डंटी, ठीक है, तो इसको भी खाया जाता है। और उसके बाद पेचकी का दो कंदा कंदा होता है उसे भी खाया जाता है। मतलब लगभग पूरा पेच पेचकी को ही खाया जाता है। तो ये देखिए यहाँ पे इतना ज़्यादा है, यहाँ पे आपको मैं भी दिखाती हूँ अभी। ये देखिए इतना ज़्यादा है यहाँ पे। तो इसे आप मैं मतलब भूंजूंगी साग की तरह, ठीक है। तो वीडियो पर आप लोग बने रहिए और देखते रहिए इसका मतलब कैसे बनाया जाता है सब्जी, ठीक है। देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ किस तरीके से है। देखिए ये जो है थोड़ा थोड़ा ख़राब है, तो इसको निकाल लेना है ख़राब वाला को, और इसे फिर अच्छी तरीके से धो लेना है। तो वीडियो पर आप लोग बने रहिए और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि कैसे कैसे इसका प्रोसेस किया जाता है। ये देखिए
वहाँ गमछा होगा।
ये देखिए इतना ज़्यादा है। तो इन सारे को पहले बना लेना है सबको इसको सही तरीके से। यहाँ पे दिखा बाल्टी
मोबाइल दे, मोबाइल दे बोलो,
यहाँ पर रखना है
मोबाइल दे, मोबाइल दे,
इस प्रकार से एक एक करके।
मोबाइल दे, दे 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 दे।
अब ये मैं सबको धो चुकी हूँ यहाँ पे। फिर इसके बाद अब इसे पतला पतला काट लेना है। अब हो गया। देखिए इस प्रकार से पतला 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 इसे आपको काट लेना है। तो यहाँ पे मैं काट रही हूँ।
इसके साथ मैं आलू भी मिक्स करने वाली हूँ पतला पतला। अगर चाहे तो आप कर सकते हैं और अगर नहीं करना चाहते हैं आलू मिक्स तो नहीं कर सकते हैं आप, वो आपकी मर्जी के अनुसार। देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से काट चुकी हूँ। यहाँ पे इसी प्रकार यहाँ मैं काट कर पूरा कर चुकी हूँ। देखिए यहाँ पे मैं काट ली हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कैसे मैं इसको पूरे तरीके से काट चुकी हूँ। यहाँ पे यहाँ पे साग को बनाने के लिए मैं सारा मटेरियल तैयार कर चुकी हूँ। यह है टमाटर, यह है मिर्ची और यह है प्याज और यह है लहसुन। और जैसा कि मैं बताई थी इसमें कि मैं आलू मिक्स करने वाली हूँ, तो यहाँ पे मैं दो चार आलू मिक्स करने वाली हूँ। तो वीडियो पर लगातार बने रहिए। अब मैं चढ़ाऊँगी कढ़ाई। तो यहाँ पे कढ़ाई अब मैं इसे चढ़ाऊँगी चूल्हे पर। यहाँ पे कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म होने देती हूँ और उसके बाद तेल डालूंगी। तो अब यहाँ पे मैं तेल डालूंगी। तेल को हल्का हल्का सा गर्म होने देना है, उसके बाद डालना है आपको सबसे पहले प्याज को, लहसुन और मिर्ची को डालना है। हो चुका है। अब मैं डालूंगी इस पर प्याज और साथ में मिर्ची को भी डाल लेना है। तो देखिए मैं मिर्ची को भी साथ में डाल ले रही हूँ। प्याज, मिर्ची और लहसुन सबको मैं मिला चुकी हूँ। अब इसे अच्छी तरीके से चलाना है, पूरे ब्राउन होने तक इसे भून लेना है आपको। तो देखिए प्याज यहाँ पे रेड होने वाला है और थोड़ी रेड होने देती हूँ और उसके बाद डालती हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डालूंगी आलू को। तो इस पर मैं डाल देती हूँ आलू। आलू को यहाँ पे थोड़ा सा भून लेना है आपको, उसके बाद डालना है साग को।
फिर यहाँ पे डालना है आपको अपने स्वाद अनुसार नमक। तो देखिए यहाँ पे मैं डालने जा रही हूँ नमक, तो आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। फिर इसको अच्छी तरीके से मिला लेना है। थोड़ी देर भुनाने के बाद अब इस पर डालना है हमको साग। तो यहाँ पे मैं साग को डालूंगी अब यहाँ पे। तो ये लंबा लंबा है तो इसको थोड़ा संभल कर डालना है और इसे धीरे धीरे पलट देना है। ये साग पूरी तरीके से गल जाएगा। इसी प्रकार से सबको डाल लेना है। यहाँ पे मैं डाल चुकी हूँ। अब मैं इसे ढक दूंगी पकने के लिए। तो देखिए ढक दे रही हूँ पकने के लिए। तो चलिए अब चला कर देखते हैं। ये देखिए कितना था और पककर कितना हो चुका है। इसे अच्छी तरीके से चला लेना है यहाँ पे। तो अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो comment में बताइए, और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। हैं क्या हाल है ये सब्जी का। इस तरीके से अभी लगभग फाइनली हो चुका है। थोड़ा सा इसका पानी हल्का हल्का है, उसे कम कर लेना है। अब इस पर मैं डाल दूंगी टमाटर को, ये देखिए, और यहाँ पे अब मिला लेना है। तो ये देखिए फाइनली अब मेरा ये रेडी हो चुका है। ये पेचकी साग खाने में कितनी खूबसूरत लग रही है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है।